गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स ये आपकी क्लास फर्स्ट की हिंदी की बुक है रंगोली। चलें स्टार्ट करते हैं। इसका इलेवन चैप्टर आज हमें रीड करना है, चाह। इसका नेम है इस चैप्टर का चाह। चाह में सोता है विश, चाहत, प्रार्थना, सॉरी प्रार्थना नहीं, इच्छा। इच्छा होती है, चाह होती है, चाहत होता है। तो चले स्टार्ट करते हैं इसके बारे में। इलेवन चैप्टर है क्लास फर्स्ट वालों का। पहले रीड करेंगे। हम ना चाहते खेल खिलौने, हम ना चाहते धन सम्मान, इच्छा है मन में बस इतनी, हो भारत की ऊंची शान। माता पिता और गुरुओं का करते रहे सदा हम मान, सच्चाई को कभी न छोड़े, जाती रहे भले ही जान। चलें स्टार्ट करते हैं। ये जो बच्चे हैं इन कविताओं में, इस मतलब कविता में बच्चे भगवान से ये प्रार्थना कर रहे हैं, ये चाह कर रहे हैं, मतलब कि ये उनकी चाहत है, यही उनकी विशेष है, इच्छा है कि हम ना चाहते खेल खिलौने, हम ना चाहते धन धन सम्मान। मतलब कि बच्चे कहते हैं कि हम मतलब खेल खिलौने ये सारी चीज़ें हमें बिल्कुल नहीं चाहिए और हम इनसे इनका कुछ नहीं मतलब करेंगे, हमें ये सारी चीज़ें नहीं चाहिए, खेल खिलौने और बाकी जो चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें हमें नहीं चाहिए। हमें बस और सॉरी हमें ना ही खेल खिलौने चाहिए और ना ही हमें धन चाहिए। धन में सोता है रुपया पैसा ये सारी चीज़ें, और ना ही हमें सम्मान चाहिए। हमें सम्मान भी बिल्कुल नहीं चाहिए, ना ही इज़्ज़त आदर सम्मान ये सारी चीज़ें हमें नहीं चाहिए। इच्छा है हम मन में बस इतनी, हो भारत की ऊंची शान। मतलब कि हमारी ये इच्छा है, हमारे मन की ये इच्छा है, कामना है, चाह है कि हमारा जो भारत देश है वो सदा ऊंचा रहे और उसकी जो शान है वो सदा बनी रहे, वो तरक्की करे और आगे बढ़े। ये हमारी इच्छा है कि हमारा भारत देश सदा मतलब नंबर वन पे रहे, हमेशा ऊंचा बना रहे और ये इसकी जो शान है वो हमेशा बनी रहे। हमारी यही इतनी इच्छा है। इन चार लाइनों की का अर्थ है कि बच्चे प्रार्थना करते हुए कहते हैं कि हमारी बस यही मनोकामना है, हमारी इच्छा है कि, हमारी चाहत है कि हमारा जो भारत देश है उसकी शान हमेशा ऊँची बनी रहे और हमें किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, हमें ना खेल, ना खिलौने, ना ही सम्मान, आदर, इन सब की कोई चाह नहीं है, कोई चाहत नहीं है। बस हमारे देश की शान जो है वो हमेशा बनी रहे, इस चीज़ की हमें इच्छा है, हमारी चाह है। माता पिता और गुरु का करते रहे सदा हम सम्मान, मतलब कि हम और हमारी इतनी इच्छा है कि हम अपने माता पिता और गुरुओं का सदा सम्मान करें, आदर करें, हमेशा उनके बताए हुए रास्तों पर चलें, उनकी सिखाई हुई बातों पर मतलब अमल करें। यही हमारी चाहत है कि हम अपने माता पिता और गुरुओं की बातों का आदर करें, सम्मान करें। सच्चाई को कभी न छोड़ें, जाती रहे भले ही जान, मतलब कि सच्ची बातों को, सच्चे सच्ची बातें, सच्ची चीज़ों को हम कभी भी ना छोड़ें, सच के रास्ते पर चलें और दूसरों के भी, दूसरों को भी सच्चाई के बारे में बताएँ और सच्चे रास्ते पर चलाएँ। और चाहे मतलब सच्चाई के रास्ते पे चलने के लिए चाहे भले ही जान देनी पड़े, लेकिन हम सच्चाई को कभी ना छोड़ें। इसके लिए चाहे हमें अपनी जान ही क्यों ना देनी पड़े, हम यही चाह रखते हैं और यही इतनी हमारी मनोकामनाएँ हैं, यही हमारी इच्छाएँ हैं कि हम सदा सच्चाई के रास्ते पर चलें और अच्छी बातें करें, अच्छी चीज़ें करें। तो ये चैप्टर जो आप लोगों का है इलेवन, ये यहीं कंप्लीट हो रहा है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। आप लोग इसको अच्छे से रीड करें और अंडरस्टैंड करिए।